राजनीती में भी सत्ता की दुरी पर हमले से पहले उसके लेटिनेंटों पर कई बार हमला किया जाता है क्या बीजेपी का मराश के ग्रेमंतरी अनिल देश्मुक पर लगातार हमला वर रहना मुक्यमंतरी उद्दफ ठागरे पर हमले का पूर्वा भ्यास है इस सवाल का जबाब टटोलेंगे लेकिन पहले आपको उस हवाई उडान का ब्योरा देते हैं जो देश्मुक के पैरों तले सियासी जमीन खिसका सकती है अनिल देश्मुक कहते हैं कि वो फरवरी में कोरुना के कारण कोरंटाइन थे लेकिन एक special flight के दस्तावेज बताते हैं कि देशमुग ने उस दिन एक secret यात्रा की थी वो यात्रा 15 फरवरिक होई थी जिस दिन वो अस्पताल से discharge होने का दावा करते हैं वो उडान दुपहर 2 बजे की थी वो details बहार आ चुके हैं एक special jet विमान से नागपूर से मुंबई की यात्रा मंत्री श्रीमान अनिल देशमुग ने की थी और उसमें देशमुग समेथ 8 यात्री सवार थे अब देशमुग की उसी उडान से बीजेपी महराज सरकार की उडान को क्रैश कराना चाहती है 15 फरवरी को जब महराज के ग्रह मंत्री अनिल देशमुग ने special विमान से नागपूर से मुंबई के लिए उडान भरी तो उन्हें अंदाजा नहीं रहा होगा कि जमीन पर जब वो उतरेंगे तो स्वागत में कई चुबते सवाल खड़े होंगे मेरा मानना ये है कि 15 से 27 इस बीच ग्रह मंत्री जी जो होम कॉरंटेन थे वो आइसोलेशन में नहीं थे कई लोग उनको मिले हैं कई अधिकारी उनको मिले हैं और जिसके बारे में जामकारी अगर हासिल करनी है तो बहुत आसान है देशमुक के बॉस यानि शर्टपवार ने तो क्लीन चिट दे दी लेकिन देशमुक के उडान के एक आगज उन पर आरुपों की मुहर लगाते गए इस कागज पर देखिए तारीक लिखी है 15 फरवरी 2021 और नीचे नाम लिखा है अनिल देशमुक और इस तारीक समय और नाम का मिलान महराश की राजनीती में तूफान लाने के लिए काफी है इस से इस साफ होता है कि जिस 15 फरवरी को देशमुक खुद को नागपुर में बता रहे हैं उसी दिन वो नागपुर से स्पेशल जेट से मुंबई पहुँच गए अब सवाल है कि उस सच को देशमुक और उनके सियासी बोस शरफपवार क्यों चुपा रहे हैं क्या वाकई मुंबई में देशमुक उनी पुलिस अधिकारियों से मिले जिनको लेकर परमबीर ने चिठ्ठी लिखी अगर उन अधिकारियों से देशमुक मिले नहीं तो फिर इतनी लीपा पोती की जरुवत क्यों पड़ी देशमुक क्यों नहीं अपने घर के सीजी टीवी फुटेज खुच जाच एजनसियों को उपलब्द करा देते ताकि साफ हो जाए कि कौन उनके घर आया था और कौन नहीं फिलहाल फ्लाइट वाले इस दस्तावेस के आने से पहले देशमुक और पवार अपनी कुरोना और कुरोना और कुरंटीन थियोरी को बार बार बता चुके थे अब बीजेपी सवालों से लैस है और हऊपितार्ज के गेट की उपर काफी फत्रकार वाहस फिकडे है मुन्को मुझा कुछ सवाल था मैं कुविट के वेजे से मैं जिदे पुटिज था उसकी वजय से में मानी कुड़ी में बैठ पेंट के उनके सवालों का जाह देखे गाड़ी में बैटके होग कॉरेंटाइन 27 पर दिंदर कुपिया हादर निया पवार साब को सही ब्रिफिन नहीं दी गई थी एक राट्रिया नेता के मूसे और जो देश में जाने बाने नेता माने जाते है उनके मूसे गलत बाते कहल वाई और जो प्रोटेक्ट करने का प्रयास ये कल किया गया मुझे ऐसा लगता है कि वो पूरे तरीके से कम्प्लीट एक्स्पोज हुआ है ये सारा विवाद तब उठा था जब मूंबाई पुलिस कमिश्टर के पद से हटाए गया परमबीर सिंग ने देश्मुख पर सो करोड रुपए महिने की वस्रूली का आरोप लगाया था और ये भी कहा था कि मध्य फरवरी में कई अधिकारियों से देश्मुख ने मुलाकात की थी देश्मुख ने इससे इंकार किया लेकिन हवाई उडान वाला सबूत उनको सियासी तोर पर पैदल भी कर सकता है राजनीती में भाशा बहुत जरूरी होती और फर्णविस शरत वार को पवार साहब कह रहे हैं आप समझ सकते हैं कि खिचडी कहां पक सकती है आने वादरों में चाहे सियासल के दाओं पेचो या पुलिस का खेल मुंबई का मामला उलशता जा रहा और इस मुद्धे पर जनता भी माराज सरकार पर आरोपों से काफी ज्यादा नाराज है शिशिर भालचंदर जी ट्विटर पर लिखते हैं अब की बार वसूली सरकार वही रमन काईरा का कहना है कि उद्धव टागरे अनिल देशमुक मुंबई पुलिस कमिशनर वाजे एंड कमपनी को देख कर लगता है कि हम गुलामी ठीक थे आजादी के बाद भर्ष्ट नेताओं और भर्ष्ट अफसरों ने देश को लूट लिया है और अब लाख टके का एक सवाल कि जिस देशमुक पर इतने संगीन आरोप लगे हैं जिनके बचाव के दावों की पोल प्यास की पड़तों की तरह खुलती जा रही है उनको बचाने में अपना सब कुछ दौपर क्यों लगा रहे हैं शरत पवार अपने 26 साल के राजनीतिक करियर में महराश के ग्रिहमंत्री अनिलतेश मुख को इतनी सुचियां कभी नहीं मिली और इस तरह विपक्ष के निशाने पर भी कभी नहीं रहे जिसमें हर तरफ से उनके स्तीफे की मांग उठ रही हो प्रवीर सिंग नहीं आरोप लगा है कि उन्होंने शरत पवार जी को भी पूरी जानकारी दी थी उद्व ठाकरे के भी नोटिस में सारी बाते थी तो फिर ऐसे वेक्ति को बचाने का क्यों प्रहास किया जा रहा है आज हम लोगों ने राजी सबा में इस मामले को उठाया कि विलम अनियु देश्मुख को बरखास्त किया जाए और उद्व ठाकरे जो बचाने का प्रहास कर रहे हैं वैसे लोगों को भी अपने पत से इस्तिफा देना चाहिए देश्मुख पर सौ करोल मासिक वसूली का जैसा संगीन आरोप लगा है उसके बावजूद पवार उन्हें पचाने की कोशिश कर रहे हैं देश्मुख विदर्व का एक एहम चेहरा है और बीजेपी में गड़करी फटनवीस की काट के रूप में एन्सीप उनका इस्तिमाल करती है विदर्व में पार्टी के विस्तार के लिए उनको ग्रेह मंत्राले जैसा एहम विभाग मिला देश्मुख के बारे में कहा जाता है कि वो पवार से पूछे बगेर कोई कदम नहीं उठाते साथी उन्हें पवार की बेटी सुप्रीय सुले का भी बेहत करीमी मना जाता है 1999 में जब पवार ने एन्सीप बनाई तभी से देश्मुख उनके साथ हैं पवार जैसे खाग राजनेता जानते हैं कि जैसे ही देशमुक का स्थीफा होगा वैसे ही आरोपों का सारा ठीकरा एंचीपी के सिर पर पूटेगा इसलिए देशमुक पर आरोपों की राजनीतिक साज़िश बताकर बवार मामले को दूसरी तरफ मोरने की कोशिश कर रहे हैं साथ ही देशमुक को बचाने के लिए NCP मुंबाई के पूर पुलिस कमिश्टर परंबीर सिंग को बीजेपी का मोहरा बताती है दिवेंद्री जी महरास की और देश की जनता को गुम्रा कर रहे थे वो राज्य के मुख्य मंत्री रहे हैं ऐसा नहीं कि विरोधी पक्ष नेता हैं उनको सारी जानकरी नहीं है वो महरास के मुख्य मंत्री रहे हैं ग्रह विबाग उन्होंने समाला है तबादला सीधे कोई मंत्री या मुख्य मंत्री नहीं करता ग्रामंत्री के माध्यम से मुख्य मंत्री तक फाइल जाती है और मुख्य मंत्री उस पर अंतिम निर्णे लेने का काम करते है बीजेपी परंबीर की चेठी को आथार बना कर उद्धव सरकार और उस्टे ग्रिह मंत्री अनिल देश्मुक को कट्धरे में खड़ा कर रही है तो शिव सेना भी बीजेपी के आरोपों पर पलटवार कर रही है देखिये संजीव भठका लेटर संजीव भठके जो allegations किये थे वो आपस एक बार सामने लाईए मैं लॉआ मिनिश्टर से अपिल करता हूँ इस देश के लॉआ मिनिश्टर से मैं अपिल करता हूँ आपके हाथ में कानून यवस्ता है ना यवस्ता है आप कानून के जानकार रखे और जो लोक सवा और राज्य सवा में कल नाच रहे थे खुदब खुदब कर उनसे भी मेरा आपिल है वैसे अंटीलिया विस्पोटक कान्ड में महाविकास अघाडी सरकार की छवी इतनी खराब हो गई है कि छवी बचाने के लिए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे अप्रैल में मंत्री मंडल विस्तार और फेल बदल कर सकते हैं एबीबी नियूस को मिली जानकारी के मुताबिक देशमुक की जगाज जेन पाटिल या जित पवार को ग्रह मंत्रा लेमिल सकता है गरामंत्री अनिल देशमुक के मामले में एक तरफ खाई और दूसरी तरफ कुए की स्तिती पैदा हो गई है अगर विपक्ष के आरोपों के बाद अनिल देशमुक को मंत्री पत से हटा दिया जाता है तो विपक्ष की आरोपों की पुष्टी हो जाएगी लेकिन अगर उन्हें मंत्री पत से नहीं हटाये गया तो निशित तोर पर सरकार और पार्टी की बदनामी होना तैमाना जा रहा है ऐसे में अब सरकार फेश सेविंग के लिए जो विचार कर रही है उसके मुताबिक सरकार आने वाले कुछ दिनों में मंत्री मंदल में फेर बदल कर सकती है और मंत्री अनिल देश्मुक को मंत्री मंडल में रखकर उनके पास मौझूदा जो ग्रह विबाग है उसकी जिम्मेदारी किसे दूसरे मंत्री को दी जा सकती है इस विस्त्रित रिपोर्ट में मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको महराश में चल रहा है ये पूरा गडबड जाला ये पूरा गोलबाल काफी हद तक समझ में आ गया होगा